Hello everyone and welcome again to Sci Co. इस वीडियो में हम ICAR technician के लिए science के महत्वपूर्ण 25 क्वेश्चंस को देखेंगे। यह इस सीरीज़ की फिफ्थ वीडियो है और यदि आपने इससे पहले की चार वीडियो को नहीं देखा है तो आप उन्हें भी देख सकते हैं। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं।
आज का पहला प्रश्न है कि निम्न में से कौन जटिल ऊतक है, यानी कि which of the following is the complex tissue. ठीक है, तो मैंने आपको पिछली वीडियो में बता दिया था कि टिश्यू, टिश्यू एक बार फिर देख लेते हैं। टिश्यू देखिए, प्लांट टिश्यू दो प्रकार के होते हैं, एक तो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू जो लाइफ, लाइफ भर अपना सेल डिवीजन करते रहते हैं, और एक होता है परमानेंट टिश्यू जो सेल डिवीजन करने की क्षमता खो देते हैं। ठीक है, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू मैं बता चुका हूँ, एपिकल, लेटरल, इंटरकलरी। परमानेंट में बताया था एक सिंपल परमानेंट टिश्यू होता है, एक कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू होता है, और यहीं से पूछा जा रहा है कॉम्प्लेक्स में क्या होता है, एक तो जाइलम होता है और एक होता है फ्लोएम। ठीक है, और सिंपल भी मैंने आपको पिछली वीडियो में करा दिया था, पेरेन्काइमा, कोलेनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा, ये सब हो गया। ठीक है, तो कॉम्प्लेक्स क्या हो गया, जाइलम हो गया और फ्लोएम हो गया। ठीक है, देखते हैं आंसर है, आंसर में जाइलम भी है, फ्लोएम भी है। ठीक है, तो हमारा आंसर क्या होगा, ए और सी। ए और सी किसमें, आंसर नंबर थ्री में। ठीक है, तो इसका आंसर होगा ए एंड सी। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा पादप थैलोफाइटा से संबंधित नहीं है। Which of the following plant is not related to Thallophyta. Thallophyta का एग्जाम्पल है इनमें से, तो आपको याद होना चाहिए थैलोफाइटा के कौन कौन से एग्जाम्पल हैं। देखिए प्लांट किंगडम मैंने आपको पढ़ाया था, ठीक है, एक तो क्रिप्टोगैमी होते हैं और एक होता है फिनोगैम्स। ठीक है, क्रिप्टोगैम, तो इसमें बताया था मैंने थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा। ठीक है, तो थैलोफाइटा के एग्जाम्पल देखें, अगर आपने एनसीईआरटी पढ़ी होगी, एनसीईआरटी देखिए, एनसीईआरटी से फोटो लिए मैंने, एनसीईआरटी में प्रॉपर एग्जाम्पल से दे रखे हैं सभी प्लांट्स के। देखिए अगर थैलोफाइटा की बात करें, थैलोफाइटा की क्या है, यूलोथ्रिक्स, ठीक है, यूलोथ्रिक्स हो गया, क्लैडोफोरा हो गया, आल्वा हो गया, स्पाइरोगायरा हो गया, कारा हो गया। ठीक है, यूलोथ्रिक्स याद करना है आपको, यूलोथ्रिक्स, ठीक है, क्लैडोफोरा, अल्वा, स्पाइरोगोरा, कायरा, ठीक है, ये सब है। अब देखते हैं ऑप्शन में क्या था। ऑप्शन में देखें क्लैडोफोरा है, ठीक है, संबंधित नहीं है, ओके, संबंधित नहीं पूछ रहा था। कारा है, एग्जाम्पल है, ठीक है, स्पाइरोगायरा भी था, लेकिन जो ये है रिक्सिया, ठीक है, रिक्सिया जो है, रिक्सिया किसका होता है, ब्रायोफाइटा का होता है। ठीक है, ये आपको याद रखना है, रिक्सिया किसका एग्जाम्पल है, ब्रायोफाइटा का, ये इसका एग्जाम्पल नहीं है। हमारा आंसर क्या हो गया फिर, रिक्सिया। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परमाणु त्रिज्या एक समूह में डैश और एक आवर्त में डैश है। ठीक है, तो एटॉमिक रेडियस ग्रुप में क्या होता है, आपको याद हो गया होगा अब तक। तो जो ग्रुप में हम जाते हैं तो क्या होता है, बढ़ता है, ऊपर से नीचे जाएंगे तो बढ़ेगा। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, एटॉमिक रेडियस की बात हो रही है, तो जब हम ग्रुप में नीचे की ओर जाते हैं तो क्या होता है, बढ़ता है, ऐसे में बढ़ रहा है। और अगर हम आवर्त में बात करें तो लेफ्ट टू राइट जाएंगे तो क्या होगा, घटेगा, और राइट टू लेफ्ट आएंगे तब ये बढ़ेगा। ठीक है, तो राइट टू लेफ्ट जाएंगे, जो मेन बात होती है राइट टू लेफ्ट की होती है, तो राइट टू लेफ्ट जाएंगे तो क्या होगा, ये घटेगा, और ग्रुप में क्या होता है, ऊपर से नीचे आएंगे तो ये बढ़ेगा। ठीक है, देख लेते हैं अपना। परंतु समूह में क्या होता है, ऊपर से नीचे आएंगे तो ये बढ़ती है। ठीक है, ऊपर से नीचे तो बढ़ती है, और आवर्त में क्या होता है, इधर से जाएंगे तो घटती है, तो बढ़ती है और घटती है जिसमें होगा वो सही है। तो पहले बढ़ती है, इधर से समूह में तो बढ़ती है और फिर घटती है, तो ये हो गया हमारा answer B. Okay, next question देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि कोई चिकित्सक एक मिनट में 80 धड़कनें गिनता है तो धड़कनों की आवृत्ति क्या है, फ्रीक्वेंसी क्या है? एक मिनट में 80 बीट्स, ठीक है, तो फ्रीक्वेंसी क्या है आपको पता होना चाहिए। फ्रीक्वेंसी होता क्या है? फ्रीक्वेंसी होता है एक सेकंड में जितने भी वाइब्रेशंस हो रही है, जितनी भी कंपन हो रही है, उसी को बोलते हैं फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो एक सेकंड, यहाँ एक सेकंड की जगह उसने दे रखा है कि एक मिनट, तो एक मिनट यानी सात सेकंड में, साठ सेकंड में अस्सी है, तो एक, एक सेकंड में निकालते हैं, एक में होगा अस्सी बाई सिक्सटी, इसको काट लेते हैं, ठीक है, तीन और चार, इसको आगे काटेंगे तो ये हो जाएगा वन पॉइंट थ्री थ्री, तो ये आ गया हमारा आंसर वन पॉइंट थ्री थ्री, ठीक है, वन पॉइंट थ्री थ्री हर्ट्ज, यानी एक सेकंड में इतनी बार वो करेगा, क्या वाइब्रेशन करेगा, या फिर इतनी बीट होगा एक सेकंड में। तो यही होती है फ्रीक्वेंसी, एक सेकंड में जितने भी वाइब्रेशन हो, जितनी भी बीट हो, उसी को बोलेंगे हम फ्रीक्वेंसी। तो एक सेकंड में इतना हो रहा है, तो हमारा आ गया answer option number C. Next देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधे के एक हिस्से का गुरुत्वाकर्षण के प्रेरित दिशा में बढ़ने को क्या कहा जाता है, ठीक है, the part of plant growing in the gravitational direction is called, ठीक है। प्लांट में वृद्धि के प्रकार देखें तो फोटोट्रोपिज्म होते हैं, यानी कि प्रकाश अनुवर्तन, यानी प्रकाश की तरफ बैंड होना उनका, प्रकाश जिधर इधर लाइट आ रही तो इधर की तरफ बैंड होना, इसको बोलते हैं फोटोट्रोपिज्म, ठीक है। अगर जियोट्रोपिज्म यानी कि जो गुरुत्व की तरफ हो गया, लिटा दिया बोतल को, तो ये ऐसे में होगा, ठीक है, ऊपर की साइड होगा, ठीक है। ये किसके कारण हो रहा है? ये हो रहा है गुरुत्व के कारण, ठीक है, तो इसको बोलते हैं जियोट्रोपिज्म, ठीक है। अगर ये लाइट के थ्रू होता है तो इसे बोलते हैं प्रकाशानुवर्तन, ठीक है। अगर ग्रेविटी के टुवर्ड हो रहा है, ग्रेविटी से इफेक्ट हो रहा है तो क्या बनेंगे उसे, जियोट्रोपिज्म बोलेंगे। लाइट से हो रहा है तो उसे क्या बोलेंगे, फोटोट्रोपिज्म। और केमिकल से हो रहा है तो क्या बोलेंगे उसे, कैमियोट्रोपिज्म, ठीक है, कैमियोट्रोपिज्म हो गया, ठीक है, ये हो गया। तो हम अपने क्वेश्चन पे आते हैं दोबारा, पौधे के किसी तो गुरुत्वाकर्षण प्रेरित दिशा में, तो इसको क्या बोलते हैं, जियोट्रोपिज्म, ठीक है। अब जियोट्रोपिज्म है नहीं यहाँ पे, इसकी जगह क्या है, ग्रेविट्रोपिज्म है, ग्रेविट्रोपिज्म पे टिक मार देंगे, ठीक है। फोटोट्रोपिज्म हो नहीं सकता, केमियोट्रोपिज्म हो नहीं सकता। हाइड्रो, हाइड्रो में क्या होगा, पानी की तरफ होगा, पानी की तरफ हाइड्रो वाले में, तो हमारा आंसर हो गया ए। आगे चलते हैं, आगे कि एक कार जब किनारे से गिरती है और 0.6 सेकंड में भूमि पर गिरती है, ठीक है, तो भूमि पर गिरते समय कार की गति क्या होगी। तो आपको याद होगा जब मैंने बोला था ये कोई भी चीज़ हम नीचे से ऊपर फेंकते हैं, नीचे से ऊपर फेंकते हैं तो वी ज़ीरो लेना है उस टाइम, और कोई भी चीज़ ऊपर से नीचे गिरती है तो उस टाइम यू ज़ीरो लेना है आपको। तो चलिए अब करते हैं इस क्वेश्चन को, हमें निकालना है वी, ठीक है, जब भूमि पे गिरेगी यानी फाइनल वेलोसिटी क्या होगी उसकी, वही निकालना है। तो आपको पता है पहला ही क्वेश्चन लगा दे v is equal to U plus A T, ये लगा देते हैं, ठीक है। यू क्या हो गया इसमें, ज़ीरो हो गया, ए दे रखा है, ए कितना है, दस लेना है हमें, ठीक है, टेन, और टी हमें मिल रखा है ज़ीरो पॉइंट सिक्स, जब इसकी इंटू करेंगे तो ये आएगा छः सेकंड, छः मीटर पर सेकंड, ठीक है, ये आ गया हमारा आंसर छः मीटर पर सेकंड। सर देखेंगे तो आंसर आपको सब सेम दिख रहा होगा, अब जल्दीबाजी में आप किसी पे भी टिक मार दोगे और गलत हो जाएगा। छः मीटर पर सेकंड बोला मैंने, छः मीटर पर सेकंड, ठीक है, इसको ऐसे लिखते हैं छः मीटर पर सेकंड, ये सेकंड ऊपर चलता है यानी ऐसे लिखेंगे। ये वाला देखिए किसमें, ये है ऑप्शन नंबर सी में है सिर्फ, ठीक है, इसमें मीटर स्क्वायर है, इसमें मीटर सेकंड है, ठीक है, तो ये हो गया हमारा आंसर सी। ओके, नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि milk of magnesia is used as, ठीक है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का उपयोग किस रूप में किया जाता है? तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया यानी कि एम जी ओ एच का होल टू एच, फॉर्मूला इसका होता है एम जी ओ एच का होल टू एच, और पी एच इसका होता है टेन पॉइंट फाइव, ठीक है। तो ये क्या होता है, जब पेट में एसिडिटी हो जाती है तब यूज़ किया जाता है एज ए एंटा एसिड, ठीक है। तो आपको एंटा एसिड तो दिख ही नहीं रहा होगा ऑप्शन में, तो इसका उत्तर क्या होगा? इसका उत्तर होता है लग्जाटिव, ठीक है। लग्जाटिव होता है, लग्जाटिव का मतलब ये होता है जैसे पेट की जितनी बीमारी, पेट में दर्द होता है, ठीक है, उसी को बोलते हैं लग्जाटिव, ठीक है। तो मेडिकल लैंग्वेज में लग्जाटिव बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नाइट्रोजन और फास्फोरस के मिश्रण यौगिक तत्वों की समृद्धि के रूप में जाना जाता है, ठीक है। जब नाइट्रोजन और फास्फोरस, ऐसा कंपाउंड जब जिसमें नाइट्रोजन और फास्फोरस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है, नाइट्रोजन और फास्फोरस आपको पता है ये क्या है, इसमें उर्वरक यानी फर्टिलाइज़र में बहुत उपयोग किया जाता है एनपीके को, ठीक है। तो जब ये बढ़ जाएंगे तो क्या होता है, जैसे तालाब वाला में ये बढ़ जाते हैं तो वहाँ पे क्या हो जाता है, जो एल्गी होते हैं ना, एल्गी वो बढ़ने लग जाते हैं, तो बहुत सारे एल्गी हो जाते हैं, ठीक है। तो इसके वजह से उसी, इसी प्रोसेस को क्या बोलते हैं, जब एल्गी बहुत सारे बढ़ जाते हैं तो इसी प्रोसेस को बोलते हैं यूट्रोफिकेशन। यूट्रोफिकेशन में क्या होता है, एक्सेस ग्रो ऑफ एल्गी हो जाता है, एल्गी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अब, अब यूट्रोफिकेशन जलीय जीव के लिए बहुत बेकार होता है, क्यों? क्योंकि जो यूट्रोफिकेशन हुआ उससे क्या हो गया, बहुत ज़्यादा एल्गी बन गए तालाब में, बहुत ज़्यादा एल्गी बन गए, बहुत ज़्यादा कवक बन गए। अब ये कवक क्या करेंगे, जितने भी मिनरल्स हुए तालाब में, ऑक्सीजन हो गया, मिनरल्स, ये सब, ये सब खा जाएंगे। अब तो जो जलीय जीव हो गए, जलीय प्लांट हो गए, उनके लिए कुछ बचता ही नहीं। तो यूट्रोफिकेशन एक बेकार चीज़ होती है प्लांट, जलीय प्लांट्स के लिए, ठीक है, जलीय प्लांट, जलीय जीव के लिए। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कि सूखे फल जैसे किशमिश जब पानी में भिगोए जाते हैं तो उभर, उभरते हैं और पानी से भर जाते हैं। इस दैनिक जीवन की घटना की व्याख्या करने वाला वैज्ञानिक कारण क्या है? ठीक है, जब किशमिश जो सूखा हुआ किशमिश होता है उसे पानी में डालते हैं तो फूल जाता है, तो इसको क्या बोलते हैं? देखिए आपको समझा देता हूँ अच्छे से। एनसीईआरटी का है ये, एनसीईआरटी में आरबीसी के रूप में दे रखा है, ठीक है, आरबीसी ब्लड सेल का जो हम दबाते हैं, ठीक है, तो उसमें दे रखा है कि तीन प्रकार के सॉल्यूशन होते हैं, ठीक है, आइसोटोनिक सॉल्यूशन, हाइपरटोनिक और हाइपोटोनिक सॉल्यूशन, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ तीनों अच्छे से। तीन टाइप के सॉल्यूशन होते हैं। हाइपोटोनिक, हाइपोटोनिक सॉल्यूशन वो होता है जिसमें जो पानी होता है वो ज़्यादा होता है, ठीक है। हाइपोटोनिक में क्या होगा, पानी ज़्यादा होगा, यानी विलायक ज़्यादा होगा, यानी कि सॉल्वेंट ज़्यादा होगा, सॉल्यूट कम होगा, सॉल्यूट यानी जो घोलेंगे उसमें वो कम होगा और सॉल्वेंट ज़्यादा होगा, यानी कि पानी ज़्यादा होगा। आपको याद रखना है कि पानी ज़्यादा होता है, हायर कंसनट्रेशन ऑफ वाटर, ठीक है, पानी ज़्यादा होगा। और हाइपरटोनिक में क्या होगा, इसमें पानी कम होगा, हाइपरटोनिक में पानी कम होगा, पानी का कंसंट्रेशन कम होगा।
ठीक। और आइसोटोनिक क्या होता है? आइसोटोनिक वो होता है जिसमें सॉल्यूट और सॉल्वेंट यानी बराबर होंगे, विलय और विलायक दोनों बराबर होंगे, और जितना ही सॉल्यूट होगा उतना ही सॉल्वेंट होगा, ठीक है। तो आप ये समझ गए। अब देखिए ये एनसीईआरटी का ही है कि जब पहला, जब हम क्या करते हैं आरबीसी को किस में डालते हैं, हाइपोटोनिक में डालते हैं। पहले हाइपोटोनिक में डाल के देखते हैं क्या होता है। हाइपोटोनिक यानी जिसमें पानी ज़्यादा है। जब हाइपोटोनिक में डालेंगे तो क्या होगा, पानी ज़्यादा है तो क्या होगा, एंडोऑस्मोसिस होगा। इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, एंडोऑस्मोसिस। तो इसके अंदर जैसे हमने किशमिश ही ले लिया, चलिए किशमिश ले लिया, सूखी हुई किशमिश, इसको डालेंगे हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में तो क्या होगा, इसके अंदर पानी भरने लग जाएगा और ये फूल जाएगा, ये फूल जाएगा, ये फूल जाएगा, ठीक है। इस कंडीशन को क्या बोलेंगे, टर्जिडिटी। जब ये फूल जाएगा इसको बोलते हैं टर्जिडिटी, ओके। अब इसका उल्टा कि जब ये फूला हुआ है किशमिश, ठीक है, एक किशमिश फूला हुआ है, इसको हमने हाइपरटोनिक में डाल दिया। हाइपरटोनिक यानी जिसमें पानी कम है, तो क्या होगा, इस किशमिश से पानी बाहर आ जाएगा, इस किशमिश से पानी बाहर आ जाएगा और ये फिर से सिकुड़ जाएगा, फिर से सिकुड़ जाएगा। और ये जो सिकुड़ा हुआ है इस स्थिति को क्या बोलते हैं, फ्लैसिड, ठीक है, इसको बोलते हैं फ्लैसिड, ठीक है। तो ये होता है। अब हम आते हैं अपने क्वेश्चन पे। क्वेश्चन बोल रहा था कि जब हम सूखे हुए किशमिश को डालते हैं पानी में तो फूल जाता है, ऐसा किस वजह से होता है? तो इसको बोलते हैं एंडोस्मोसिस, इसको बोलते हैं एंडोऑस्मोसिस, यानी अंदर की तरफ पानी जा रहा है तो एंडोऑस्मोसिस, और जब बाहर की तरफ पानी आता है तो इसको बोलते हैं एक्सोऑस्मोसिस। तो एंडोऑस्मोसिस तो है नहीं, सिर्फ ऑस्मोसिस है, तो ऑस्मोसिस के साथ जा सकते हैं हम। तो हमारा राइट आंसर क्या हो गया, ऑस्मोसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब एक चीज़ और होता है इसमें, एक होता है प्लाज्मोलाइसिस और एक होता है डीप्लाज्मोलाइसिस, ठीक है। ये दोनों समझ लेते हैं कि जब हमने सेल को या आरबीसी को हमने कहाँ डाला था, हाइपरटोनिक में, हाइपरटोनिक में डाला था, यानी जिसमें क्या था, पानी कम था, तब क्या हो गया, तो सिकुड़ गया था, सिकुड़ गया था, ठीक है, यानी फ्लैसिड हो गया था, वो सिकुड़ जाएगा। एक्सोऑस्मोसिस की क्रिया होगी, यानी पानी उसका बाहर आ जाएगा और वो सिकुड़ जाएगा, ठीक। अब यदि हम इसको नॉर्मल करना चाहते हैं तो क्या करेंगे इसको, और इस प्रोसेस को क्या बोला था, और इस प्रोसेस को बोलते हैं प्लाज्मोलाइसिस। जो ये सिकुड़ने की प्रोसेस है, पानी बाहर निकलने की प्रोसेस, इसको बोलते हैं प्लाज्मोलाइसिस। अब हमको इस किशमिश को दोबारा उसी शेप में लाना है, पहले वाले शेप में, ठीक है, नॉर्मल शेप में। तो इसको हम किस में डाल देंगे, हाइपोटोनिक में, जिसमें पानी ज़्यादा होता है, तो ये दोबारा फूलने लगेगा, दोबारा फूल जाएगा और टर्जिड हो जाएगा। तो इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, डीप्लाज्मोलाइसिस, ठीक है। तो प्लाज्मोलाइसिस और डीप्लाज्मोलाइसिस आप समझ गए होंगे। आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which one of the following is a not alkaline, ठीक है, इनमें से कौन क्षारीय नहीं है, ठीक है। तो क्षारीय आपको पता होना चाहिए, जो पहला ग्रुप है उसको बोलते हैं क्षारीय अल्कलाइन मेटल, दूसरे ग्रुप को क्या बोलते हैं, अर्थ अल्कलाइन मेटल, ठीक है, यानी क्षारीय मृदा धातु, ठीक है। तो दूसरा देखते हैं, देखिए पीरियोडिक टेबल दिखा देता हूँ आपको मैं।
पीरियोडिक टेबल ये है, पहले वाले ग्रुप को क्या बोलते हैं? एल्कलाइन, दूसरे को क्या बोलते हैं? क्षारीय मृदा धातु। ठीक है, तो ये हो गया, ये आपको पता होना चाहिए, पहला पता होना चाहिए, दूसरा पता होना चाहिए, सत्रहवां क्या बोलते हैं? हेलोजन, अठारहवें क्या बोलते हैं? इनर्ट गैस, ठीक है, ये सब तो आपको पता होना चाहिए। तो देखिए पहले में क्या है, ये पहला तो आपको याद ही होगा, हेलिना की रब से फरियाद, ठीक है, यानी कि hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium, ठीक है, ये तो पता ही होगा आपको। नहीं पता है तो आपको याद करना पड़ेगा, यानी पहला ग्रुप तो आपको याद करना ही पड़ेगा, पहला ग्रुप हो गया और पहला पीरियड होगा, इसे पहला नहीं दूसरा पीरियड याद करना पड़ेगा, पहले में तो दो ही है सिर्फ, दूसरा पीरियड आपको याद करना पड़ेगा, ये इतना तो आपको याद करना पड़ेगा। तो कौन है अल्कलाइन मेटल नहीं है इनमें से, कौन सा अल्कलाइन है? सोडियम है, लिथियम है, पोटेशियम है, लेकिन सल्फर नहीं होता है, ठीक है, तो हमारा आंसर हो गया सल्फर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से सच क्या है, ठीक है, which of the following is a true, इसमें से क्या है देख लेते पढ़ लेते हैं कि image form at retina is inverted, ठीक है, बिल्कुल सही बात है, जो रेटिना पर इमेज बनती है वो उल्टी होती है, ठीक है, रेटिना पे कैसी इमेज बनती है, ठीक है, रियल और इन्वर्टेड बनती है, रियल और इन्वर्टेड यानी कि वास्तविक और उल्टा बनता है, ठीक है, तो पहला है कि इन्वर्टेड होता है, ठीक है, image form at retina is twice of original, नहीं, इमेज फॉर्म और retina is similar to object original, original size का कैसा बन जाएगा, ठीक है, इतनी छोटी इमेज बनती है हमारे रेटिना पे, वस्तु इतनी बड़ी वस्तु देखते हैं उसकी इमेज कितनी छोटी सी बनती है रेटिना पे, ये भी गलत। Image form at retina is small, ठीक है, तो इन सब में से देखें तो इन सब में सबसे जो उचित लग रहा है वो यही है कि image form at retina is inverted, उल्टा होता है, तो हमारा आंसर यही हो गया, ठीक है, आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the sweat gland are present in which part of the human body. Sweat gland कहाँ पे मौजूद होता है? तो स्वेट ग्लैंड यानी पसीना जिससे निकलता है, वो कहाँ से निकलता है पसीना? त्वचा से, यानी स्किन के नीचे होती है स्वेट ग्लैंड्स, ठीक है। Next question, what is a mycology. Mycology किसकी स्टडी होती है, ठीक है, देखिए माइकोलॉजी, फाइकोलॉजी, साइटोलॉजी, ये सब आपको पता होना चाहिए क्या क्या होते हैं, ठीक है। तो, तो माइकोलॉजी तो हो गया आपका फंजाई का, ठीक है, माइकोलॉजी होता है फंजाई का, और फाइकोलॉजी पूछता, फाइकोलॉजी होता है एल्गी का, एल्गी का होता है। और अगर साइटोलॉजी पूछता, साइटोलॉजी तो पता ही होगा आपको सेल का होता है, साइटोलॉजी होता है सेल का, ये सब आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, in human body pancreas is a part of, pancreas किसका पार्ट होता है? ये मूत्र प्रणाली का, श्वसन का होता है, पाचन का होता है, तंत्रिका तंत्र का होता है। तो आपको पता है कि जो पेनक्रिया होती है, पेनक्रिया से क्या निकलती है? पेनक्रियाटिक जूस निकलता है, और जो कहाँ पे यूज़ होता है? डाइजेशन में यूज़ होता है, तो पाचन तंत्र में इसका उपयोग होता है, ठीक है। और पेनक्रिया क्या है? ग्लैंड है। कैसा ग्लैंड है? मिक्स्ड ग्लैंड है, मिक्स्ड ग्लैंड यानी कि ये एक्सोक्राइन भी है और एंडोक्राइन भी है, ठीक है। अगर एंडोक्राइन की बात करें तो चार हार्मोन्स निकाल निकलते हैं इससे, एंडोक्राइन की बात करें तो चार हार्मोन, और एक्सोक्राइन की बात करें तो एक एंजाइम निकलता है इससे, कौन सा? पैनक्रियाटिक जूस। पैनक्रियाटिक जूस जो निकलता है वो एंजाइम होते हैं, उसमें तीन एंजाइम होते हैं पैनक्रियाटिक जूस में, ठीक है। तो एक्सोक्राइन पार्ट से तो इसका पैनक्रियाटिक जूस निकल रहा है, और एंडोक्राइन पार्ट से इसके चार हार्मोन्स निकल रहे हैं, ठीक है।
ओके, और अगर बात करें जो पैनक्रियाटिक जूस होता है, इसमें तीन प्रकार के एंजाइम निकलते हैं, ठीक है, एमाइलेज, ट्रिप्सिन और लाइपेज। अब इनके काम क्या होते हैं? एमाइलेज क्या करता है, स्टार्च को माल्टोज में चेंज कर देता है, स्टार्च को माल्टोज में चेंज करता है। ट्रिप्सिन क्या करता है, पेप्टोन्स को पेप्टाइड्स में तोड़ता है, ठीक है, पेप्टोन्स को पेप्टाइड्स में कौन तोड़ता है, ट्रिप्सिन, ठीक। यहाँ पे प्रोटीन पेप्टोन्स बन के आगे होते हैं। अब पेप्टोन्स का किस में टूट जाता है, पेप्टाइड्स में। और जो लाइपेज है, लाइपेज क्या करता है, फैट को फैटी एसिड में तोड़ देता है, ठीक है, फैट को फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में तोड़ देता है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप सबको पता होगा कि जो वाटर की डेंसिटी है सबसे ज़्यादा होती है फोर डिग्री सेल्सियस पे, फोर डिग्री सेल्सियस पे, पर कितनी होती है ये आपको पता है? देखिए फोर डिग्री सेल्सियस पे होता है एक ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है, पर ऑप्शन में तो केजी पर मीटर क्यूब में पूछ रखा है, तो चेंज कर लेते हैं एक ग्राम को। देखिए ग्राम को केजी में करना है तो थाउजेंड से डिवाइड कर दिया, ठीक है, ये तो हो गया, ये था ना एक ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। अब सेंटीमीटर को करना है, क्यूब है ये ऊपर से, उसको करना है मीटर में, तो देखिए एक सेंटीमीटर है, एक बार तीन बार करेंगे, hundred into hundred into hundred, तीन बार क्यों किया, क्योंकि क्यूब था, और सेंटीमीटर को मीटर में करने के लिए क्या करते हैं, हंड्रेड से डिवाइड कर देते हैं। तो जब इसको पलटेंगे, देखिए इसको ऐसे लिख देता हूँ मैं, one by thousand into three times hundred, three times hundred by one, ठीक है, तो तीन जीरो से तो तीन जीरो कट गए, ऊपर क्या बचेगा थाउजेंड, ऊपर बचेगा थाउजेंड, और ये बन गया आपका के जी मीटर क्यूब में, ठीक है। थाउजेंड है नहीं, यानी टेन टू पावर थ्री बोल सकते हैं, ten to the power three K G metre cube. तो आ गया हमारा answer ten to the power three K G metre cube, ठीक है, तो ten to power three K G metre cube में आ गया हमारा आंसर, ये हो गया राइट आंसर। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधे में पानी और खनिज का परिवहन डैश द्वारा किया जाता है। तो किसके द्वारा किया जाता है पौधे में पानी का ट्रांसपोर्टेशन? पता है, ज से जल, ज से जाइलम, ठीक है, और फ से फूड, फ से फ्लोएम, ठीक है। फ्लोएम क्या करता है, फूड को करता है, और जाइलम किसको करता है, जल को करता है और मिनरल्स को, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है कि 10 वोल्ट की बैटरी 220 ओम्स के प्रतिरोध के माध्यम से 20,000 कूलाम का आवेश वहन करती है, 10 सेकंड में किया गया कार्य बताइए, ठीक है। 10 सेकंड में किया गया कार्य, इसमें जितने सारे डेटा है ना कंफ्यूज करने के लिए दे रखा है, क्यों आपको पता है V is equal to क्या होता है, आपको पता है कि V is equal to क्या होता है, डब्ल्यू बाई क्यू। हमें W निकालना है, यहाँ से इसको इधर भेज देंगे तो क्या हो जाएगा, W is equal to Q V, Q पता है हमें तो बीस हज़ार दे रखा है, और V भी हमें पता है, V कितना है दस वोल्ट, ठीक है, तो कितना हो जाएगा एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, तो two into ten to power पाँच जूल, ये आ गया आंसर।
ठीक है, two into ten to power five joule. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब हम कमज़ोर ध्वनि को जोर से ध्वनि में बदल देते हैं, जोर वाली ध्वनि में बदलते हैं, तो हम इसकी क्या चेंज करते हैं, ठीक है। तो आपको पता है कि ध्वनि की जो वो होती है लाउडनेस, ध्वनि की जो लाउडनेस आपको पता होना चाहिए, ध्वनि की लाउडनेस किस पर डिपेंड करती है, एम्पलीट्यूड पे। ध्वनि का लाउडनेस किस पे, एम्पलीट्यूड पर डिपेंड करती है, यानी एम्पलीट्यूड बढ़ाएंगे तो लाउडनेस भी बढ़ेगा। और देखते हैं आगे, एक होता है पिच। ध्वनि की पिच किस पर डिपेंड करती है, पिच करती है फ्रीक्वेंसी पे, यानी फ्रीक्वेंसी बढ़ाएंगे तो पिच बढ़ेगी, ठीक है। और एक होता है, एक होता है क्वालिटी, क्वालिटी, ठीक है। जब सेम पिच हो, सेम पिच हो और सेम लाउडनेस हो, तो इन दोनों को डिफरेंस, इन दोनों का डिफरेंस करने के लिए, यानी हम ऐसे कह सकते हैं कि सेम पिच और सेम लाउडनेस वाली दो ध्वनि के बीच अंतर हम क्वालिटी के द्वारा कर सकते हैं, क्वालिटी, तब यहाँ पर आएगा क्वालिटी, ओके। तो क्वालिटी, पिच और लाउडनेस, ये पता होना चाहिए आपको, ठीक है। लाउडनेस किस पे करता है, एम्पलीट्यूड पे, ठीक है, और पिच किस पे, फ्रीक्वेंसी पे। और अगर दोनों सेम है, यानी ऐसी दो ध्वनि है जिनमें ये दोनों सेम सेम है, तो उनमें अगर डिफरेंस करना होगा तो हम क्वालिटी से कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, देखिए इस प्रकार का क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने के लिए ज़रूर मिलेगा, ये मैचिंग वाला क्वेश्चन ज़रूर आएगा आप में, ठीक है। तो इसमें मैचिंग करना है, देखो कैसे मैच करना होता है, मतलब आपको अगर एक आंसर भी आता है तो उससे भी आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए जैसे ये है, आपको एलपीजी का पता होगा, एलपीजी में क्या होता है, ब्यूटेन और प्रोपेन, तो पहले इसको मिला लीजिए जिसका पता है। तो अब देखिए जो सी का है ना, दूसरा आंसर होना चाहिए, सी का दूसरा आंसर हमें बस यहाँ दिख रहा है, इन दोनों में दिख रहा है, तो इन दोनों को काट दीजिए, ठीक है। अब या तो आंसर बी या फिर डी पे होगा। अब इनमें से एक भी आता होगा हमें, इनमें से अगर किसी और का पता चल जाए, जैसे C N G, coal gas, water gas का पता चल जाए तो हो जाएगा आंसर। अब वाटर गैस का पता होना चाहिए कि वाटर गैस किसका होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का होता है, तो इसका आंसर हो गया फर्स्ट, तो फोर्थ हो गया फर्स्ट, तो आंसर हो गया हमारा बी। यहाँ पे देख लेंगे हम, आंसर हो गया बी, ठीक है। तो ऐसे कर सकते हैं हम इस क्वेश्चन को, ठीक है। तो एलपीजी होता है ब्यूटेन और प्रोपेन का, सीएनजी होता है ब्यूटेन और इथेन का, ठीक है। कोल गैस में क्या होता है, कोल गैस में होता है हाइड्रोजन होता है, मीथेन होता है और कार्बन मोनोऑक्साइड होता है कोल गैस में। और वाटर गैस में क्या होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन होता है, ठीक है। इसका ऑप्शन नंबर बी राइट है। नेक्स्ट देखते हैं कि यदि किसी तरंग की गति 380 मीटर प्रति सेकंड है और इसकी फ्रीक्वेंसी 1900 हर्ट्ज है तो तरंग की तरंग दैर्ध्य क्या होगी, ठीक है। V is equal to nu lambda, ठीक है, V is equal to nu lambda, यहाँ पे v क्या होता है, इसकी स्पीड होती है, लैम्डा, लैम्डा तरंग दैर्ध्य हो गया यानी वेवलेंथ, और न्यू क्या हुआ, फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो यहाँ रख देते हैं, v हमें दे रखा है 380, ठीक है, और फ्रीक्वेंसी भी दे रखा है हमें, सब सबकी यूनिट ठीक है, तो चेंज करने की जरूरत नहीं। लैम्डा, लैम्डा निकालना है, इसको यहाँ नीचे बच देंगे तो ये आ जाएगा इतना, इसको काटेंगे उन्नीस दूना अड़तीस और दो से इधर करेंगे तो ज़ीरो पॉइंट टू, तो ज़ीरो पॉइंट टू मीटर आ गया इसका आंसर, ज़ीरो पॉइंट टू इसके वेवलेंथ हो गई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि एक ग्राफ दे रखा है, इसमें चार कार है, ए बी सी डी ये दे रखा है, उनकी ग्राफ दे रखा है और इनमें से बताना है कि ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन सही होगा। ठीक, देखिए अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए अगर मैं इसमें ग्राफ ड्रॉ कर लूँ, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे मान लेता हूँ कि ये हो गया एक, ठीक है, ये हो गया दो, ये हो गया तीन और ये हो गया चार, ऐसे मान लिया। ऐसे इधर भी नंबर देता हूँ एक दो तीन चार, ऐसे दे दिया, ठीक है। तो अब अगर मैं इनकी स्पीड निकालूँ, स्पीड क्या होता है, डिस्टेंस बाय टाइम, ठीक है। तो जैसे अगर मैं कार बी की स्पीड निकालूँ, कार बी की स्पीड निकालूँ तो ये होगा इसका, ठीक है। देखिए ये एक तो डिस्टेंस कितना एक चल रहा है और कितने में, चार में चल रहा है, चार में, ओके। तो वन बाई फोर हो गया, ठीक है, डिस्टेंस बाय टाइम कर दिया, इसको काटा तो कितने zero point two five, zero point two five आ गया इसका, ठीक है। अभी और देखते हैं, अब बी का निकालते हैं, बी का ग्राफ ये है, ठीक है, यहाँ पे था चार सेकंड, यहाँ पे था तीन सेकंड, ठीक है, और यहाँ पे दो, यहाँ पे एक, ठीक है। तो ये टू बाई थ्री हो गया, टू बाई थ्री यानी distance by time two by three, इसको सॉल्व करेंगे तो ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन आ गया, ठीक है, सिक्स सेवन आ गया, ओके, यानी कि ए बी से ज़्यादा है, ओके। और देखते हैं सी का निकालेंगे, सी का यहाँ से गति कितना जाएगा वो तीन, और टाइम कितना लेगा, टाइम लेगा ये दो, ठीक है, टाइम लेगा दो, दो टाइम लेगा, तो हो गया ये कितने बारे में जाएगा one point five, one point five इसकी चाल हो गई, ठीक है। आप देखते हैं डी, डी का ग्राफ अगर ये देखें तो यहाँ पर अगर एक मान लूँ और ये चार हो गया तो चार बाय वन यानी चार, इसकी चाल कितनी होगी फोर, तो सबसे तेज़ कौन है इसमें, डी है, उससे फिर उसके बाद सी है, उसके बाद ए है, उसके बाद बी है, ठीक है। यानी जो इधर है जिसका ग्राफ सबसे नीचे है वो सबसे धीरे चल रहा है, ठीक है। तो अब देखते हैं ऑप्शन में, कार ए डी से तेज़ है, कार ए डी से तेज़ है, नहीं गलत है, ये गलत हो गया। कार बी सबसे धीमी है, कार बी सबसे धीमी है, ये बिल्कुल ठीक है, ठीक है। अगला देखते कार डी कार सी से तेज़ है, कार डी कार सी से तेज़ है, बिल्कुल ठीक है, ये भी ठीक है। और कार सी सबसे धीमी, कार सी सबसे धीमी नहीं है, तो हमारा बी और सी सही है, ऑप्शन नंबर बी और सी सही है। कार डी, कार डी देखिए सी से तेज़ है, बिल्कुल तेज़ है, और सबसे धीमी कौन है, बी है, तो ये दोनों सही हो गए हमारे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैच, मैचिंग वाला है, फिर से मैच करना है, तो फिर से वही करते हैं, जितना आप आता होगा सबसे पहले वो करते हैं। जैसे अगर जिप्सम की बात करें, जिप्सम का तो पता ही होगा आपको क्या होता है, कैल्शियम सल्फेट डाइहाइड्रेट, ठीक है। और अगर पीओपी पूछता तो कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट होता है, तो कैल्शियम सल्फेट तो हो गया जिप्सम का, यानी बी का तो हो गया सेकंड। अब देख लेते हैं बी में सेकंड किसमें, बस एक में। देखिए अब ऐसे ही में हो गया, यही क्वेश्चन हमारा, ये आंसर सही हो गया, ये आंसर सही हो गया, और देखने की जरूरत नहीं है, फिर भी देख लेते हैं।
जिप्सम का तो हो गया कैल्शियम सल्फेट। ब्लीचिंग पाउडर का क्या होता है, C A O C L two, calcium oxychloride होता है, ठीक है, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ठीक। तो इसमें देखते हैं, ये हो गया ब्लीचिंग पाउडर का फर्स्ट, यानी एक का तो एक ही हो गया। और मार्बल का तो पता ही है आपको, C A C O three, calcium carbonate होता है। मार्बल का भी ये होता है, चौक का भी यही होता है, खड़िया, ये सब इसका सबका फॉर्मूला ये होता है, C A C O three, calcium carbonate. Next question है, जब 10 मीटर प्रति सेकंड की गति से यात्रा करने वाला कार चालक ब्रेक लगाता है और वह कार 20 सेकंड में रुक जाती है तो मंदक क्या है, मंदक यानी रिटार्डेशन क्या होगा। देखिए लगाते हैं, कार रुक जाती है, कार रुक जाती है यानी कि final velocity v is equal to zero हो जाएगा, ठीक है। तो देखते हैं रिटार्डेशन, तो हम पहला समीकरण लगाते हैं v is equal to U plus A T, ये लगाते हैं। इसमें v तो हो गया ज़ीरो, ठीक है, तो zero is equal to U plus A T, A A तो निकालना है हमें रिटार्डेशन, ठीक है, टी कितना हो गया बीस सेकेंड, ठीक है, और यू हमें दे रखा है दस, ठीक है, तो, तो इसको उधर ले जाएंगे तो माइनस दस इज इक्वल टू कितना होगा ट्वेंटी ए, इसको काटेंगे तो आएगा ज़ीरो पॉइंट फाइव माइनस में आएगा। और माइनस में क्यों आ रहा है, क्योंकि ये रिटार्डेशन है। रिटार्डेशन क्या होता है, उल्टी साइड में लगता है, ठीक है, रिटार्डेशन उसी को बोलते हैं, मंदक, उल्टी साइड में जो लगता है त्वरण उसी को रिटार्डेशन बोलते हैं। तो इसका आंसर हो गया zero point zero point five, zero point five metre प्रति सेकंड स्क्वायर, ये हो गया आंसर हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से मैचिंग वाला है, ठीक है, फिर से वैसे ही करेंगे, जितना आता है वही मैच करेंगे, ठीक है। तो जैसे आपको पता होगा जर्मन सिल्वर, जर्मन सिल्वर तो पता है एक अलॉय होता है, ठीक है। तो अब देखते हैं फोर्थ में, फोर्थ का क्या आना चाहिए, सेकंड आना चाहिए, फोर्थ का सेकंड तीनों में ही है, चलिए ठीक है कोई नहीं। बोरिक एसिड पता होगा, अभी मैंने पिछली वीडियो में बताया था बोरिक एसिड क्या होता है। बोरिक एसिड आई वॉश के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है, बोरिक एसिड का, ठीक है। तो एक क्या होता है, एक प्रकार का ये क्या होता है, एंटीसेप्टिक होता है, एंटीसेप्टिक होता है, एक प्रकार का ये एंटीसेप्टिक होता है। तो, तो सी का क्या होना चाहिए, फर्स्ट होना चाहिए। तो सी का फर्स्ट देखिए किसमें, इसमें ए में है और डी में है। अब बाकी काट दीजिए। सोडियम, सोडियम का तो पता है, इसको केरोसिन में डुबा के रखते हैं, ठीक है। मॉर्फिन का उपयोग किसमें किया जाता है, मॉर्फिन होता है एनाल्जेसिक, एनाल तो हम मिला लेते हैं, ठीक है। तो जर्मन सिल्वर क्या है, अलॉय है, यानी फोर्थ का तो हो गया सेकंड। बोरिक एसिड क्या है, एंटीसेप्टिक है, ठीक है। सोडियम को क्या रखते हैं, मिट्टी के तेल में रखते हैं। और मॉर्फिन क्या हो गया, एक एनाल्जेसिक हो गया। तो फर्स्ट का थ्री ये हो गया ऑप्शन नंबर डी में, फर्स्ट का थ्री, ठीक है, और सेकंड का हो गया फोर्थ, ठीक है, और थर्ड का हो गया फर्स्ट और फोर्थ का हो गया सेकंड। ओके, ये हो गया हमारा आंसर। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट ये क्वेश्चन आपका होमवर्क क्वेश्चन है, आपने इस क्वेश्चन का आंसर देना है कमेंट के माध्यम से। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक कीजिए। जय हिंद।